Vladimir Putin ने उड़ाया रूस का आधुनिक परमाणु मिसाइल बमवर्षक, दुनिया को दिखाई रूस की ताकत। Vladimir Putin ने रशिया का सबसे आधुनिक परमाणु मिसाइल बमवर्षक उड़ाकर दुनिया को अपनी ताकत दिखाई। यह दुनिया का दूसरा सबसे खतरनाक सुपरसोनिक स्ट्रैटेजिक बॉम्बर है। इसमें कई तरह के बम, मिसाइल और परमाणु हथियार लगा सकते हैं। रूस के राष्ट्रपति Vladimir Putin ने रूस के सबसे आधुनिक बमवर्षक तू 160 एम को उड़ाकर दुनिया को अपनी ताकत का प्रदर्शन किया। इस उड़ान के बाद उन्होंने इस स्ट्रैटेजिक बॉम्बर को सेना में शामिल करने की हरी झंडी दी। पुतिन ने गोरबुनोव एविएशन प्लांट के निरीक्षण के बाद 30 मिनट इस एयरक्राफ्ट को उड़ाकर दिखाया। इस विमान का पहला डिजाइन 1970 में तुपोलेव डिजाइन ब्यूरो ने बनाया था। पुतिन ने जिस जगह उड़ान भरी उसकी डिटेल गुप्त रखी गई थी। हालाँकि रूसी सरकार ने पुतिन की उड़ान का वीडियो जारी किया है। पुतिन ने उड़ान के बाद कहा कि यह कई मायनों में एकदम नई मशीन है। एक साधारण आदमी भी इसे कंट्रोल कर सकता है। यह बेहद भरोसेमंद और आधुनिक हथियारों से लैस विमान है। इसमें परमाणु बम या मिसाइल भी लगा सकते हैं। तू 160 एम आधुनिक मिसाइल कैरियर भी है, जिसे पुतिन ने नई जनरेशन की तकनीक बताया। यह अब रूसी वायुसेना में शामिल हो चुका है। पुराने तू 160 की तुलना में तू 160 एम में 80 फीसदी चीजें बदल दी गई हैं। सब कुछ एकदम नया हो चुका है, जबकि एयरफ्रेम पुराना ही है। इसका नाम मिनिटाइमर शाइमीव मिनिटाइमर शामीव रखा गया है। तातरस्तान गणतंत्र के पहले राष्ट्रपति का यही नाम था। अब तक ऐसे सैंतीस बमवर्षक बनाए गए हैं, नौ टेस्ट के लिए और 28 सर्विस के लिए। लेकिन नया तुपोलेव 160 एम अलग है। इसे चार लोग मिलकर उड़ाते हैं। एक pilot, copilot, bombardier, defensive system officer. एक सौ सतहत्तर दशमलव छह फीट लंबे विमान का विंगस्पैन एक सौ बयासी दशमलव नौ फीट और ऊंचाई 43 फीट है। पूरे हथियारों के साथ जब यह उड़ान भरता है तो इसका वजन दो दशमलव सात पाँच लाख किलोग्राम होता है। यह अधिकतम 2200 किलोमीटर एचआर की स्पीड से उड़ान भर सकता है, जो कि किसी बमवर्षक के लिए बहुत ज्यादा स्पीड है। आमतौर पर यह नौ सौ पैंसठ किलोमीटर एचआर की स्पीड में क्रूजिंग करता है।
इसकी कुल उड़ान रेंज 12,300 किलोमीटर है। कॉम्बैट रेंज 2000 किलोमीटर है। अगर गति कम की जाए तो यह बढ़ाकर 7300 किलोमीटर की जा सकती है। यह अधिकतम बावन हजार फीट की ऊंचाई तक जा सकता है। अंदर की तरफ पैंतालीस हजार किलोग्राम वजन के हथियार लगाने के लिए दो आंतरिक हार्डपॉइंट्स हैं। दो रोटरी लॉन्चर हैं, जिनमें छह रादुगा केएच पचपन एस एम एक सौ एक एक सौ दो पाँच सौ पचपन बी डी क्रूज मिसाइल या कम दूरी की बारह रादुगा केएच पंद्रह परमाणु मिसाइल लगा सकते हैं। नाटो ने इसे व्हाइट स्वान व्हाइट स्वान नाम दिया है। हालांकि रिपोर्टिंग नाम ब्लैकजैक है। यह एक supersonic variable sweep wing heavy strategic bomber है।